हेलो दोस्तों आज हम लोग टेकनिकल अबजेक्टिव में 101 से 1025 तक डिसकस करेंगे यह पार्ट 3 है यह पार्ट 3 में स्रिफ 25 कोस्चिन जो 3 फेज बाला वाकी है वो ए वीडियो में डिसकस कर लेंगे यह वीडियो में 50 कोस्चिन किया जा सकता था बार्ट वो जो इसमें एड हो जाएगा इसलिए आप लोग को दिख्कात होगा तो यह डिफारेंसियल कर लेने के लिए यह थ्री फेज बाला अलाग से 25 जो बाचा था ओ यह वीडियो में बना दिया ठीके तो पहले देखिए एक से एक वाला जो क्वेस्चन है इन थ्री फेज लोको तु स टु स्वीच ओन फ्लसर लाइट डियास स्वीच टू ऑ ऑफारेटिटी ठीके बोला थ्री फेज लोको में फ्लसर लाइट को चलाने के लिए कौंसा συग्णा अपरेट करना होता है यह है वीपीफील फ्लसर लाइट वाला पूछ बटन जो है पैनल शी में रहेगा इसके बा पार्किंग ब्रेक कौन-कौन हुईल में लगता है। कौन सा हुईल में लगेगा। 2, 6, 7 & 11 में। तो WAG 9 & WAP 7 में 2, 6, 7, 11 में लगेगा। और ये WAP 5 होगा तो 1, 4, 5 & 8 में लगेगा। WAP 5 होगा तो तो इसका राइट अंसर है ये 2, 6, 7, 11। Next 103, 3-phase loco is having dash number of 3-phase auxiliary motor in loco underframe। तो loco underframe में 3-phase loco में कितना 3-phase auxiliary motor रहता है। ये है 4, क्या क्या है। हमारा 2 compressor आएगा, compressor 1, compressor 2 & 2 हमारा transformer oil को circulate करने के लिए पांप रहेगा। तो टोटल हो गया 4 Next 104, if RS pressure is below 5.2 kg2 and MCPA are not working, MCPA start automatically provided BLK is in dash position. तो बोल रहा है हमारा RS pressure 5.2 से घट गया है, ठीक है, below हो गया है। कम हो गया है, तो हमारा क्या होगा, MCP, हमारा compressor working नहीं कर रहा है। तो हमारा MCPA start automatically BLK को कौन सा position में रखने से। तो C और D जहां पर रहेगा, यह MCPA start हो जाएगा। RS pressure 5.2 से घट जाने से क्या होगा, MCPA start हो जाएगा, BLK हमारा D में रहेगा, driving mode में और cooling mode में रहे दोनों से क्या होगा, start होगा। नेश देखिए 105, इन 3 phase लोगो before operating throttle, NCO dash node information on screen, तो हम लोग देख्या है, जो part 2 था, उसमें हम लोग detail से बोल ला था, कब क्या FLG node information आथा है, तो उसमें देखिए थे, FLG 590 आ रहा था, उसके बाद ही हम लोग क्या कर रहा था, throttle को operate कर रहा था, तो इसका answer हो जागा, FLG 590, ए throttle operate करने के बाद 596 आएगा, तो इसका right answer, FLG 590, next, 106, in 3 phase लोगो SS03 बिलोंग स्टो, SS03 हो गिया, traction boggy 2, main power होगा क्या, SS01, traction boggy 1 होगा, SS02, traction boggy 2 होगा, SS03, ठीक है, 107, in 3 phase लोगो, oil cooling blowers, cools dash and dash, ये तो हम लोग पहले ही जाना है, TFP oil, जो transformer oil, उसको ठंडा करता है, और ASR oil, ठीक है, traction converter का oil को ठंडा करता है, तो oil cooling blower, ये दोनों को ठंडा करेगा, 108, in 3 phase लोगो, to isolate track number 1, keep dash switching dash position, ये भी फैला किया है, 154, क्या है, 1 position में राखेंगे, traction converter 1 को राखना होगा, isolate तो 1 position में राखेंगे, 2 को राखना होगा, isolate के लिए, तो 2 में राखेंगे, दोनों को isolate काना होगा, तो 1 and 2 में राखेंगे, और normally ये, क्या राखा, normal राखा, auto position नहीं है, normal, ठीक है, तो इसका answer क्या होगा, 154 switch को 1 position में राखना होगा, नेक्स्ट, 109, इन 3 फेज लोको ये battery voltage drop to dash volt for 30 seconds, priority 2 message अपियर, तो जो 3 फेज लोको का battery voltage अगर 92 वोल्ट से गिर जाता है, तो हमारा 30 ठेकन के लिए जो गिर जाता है, तो priority 2 का मेंसेज आता है, तो इसका 92 वोल्ट answer होगा, 110, इन 3 फेज लोको for application of parking brake speed should be below, तो parking brake हमारा apply होगा, कब जब 5 केमपेज बिलो होगा, काम होगा speed, तभी parking brake लागेगा, उसके बाद देखिये, इन 3 फेज लोको, SS-16 belongs to dash subsystem, SS-16 होगा क्या, speedometer के लिए, में मोटल, ठीक है, 112, in proportional working, maximum brake cylinder pressure in G9 लोको, is dash kg2, तो हमारा professional braking मतलब क्या होगा, हमारा A9 से जब brake लागाता है, तब हमारा जो लोको का brake cylinder में कितना pressure लाग देखिये, 113, in 3 फेज लोको, normal position of pente selector switch is, तो यह हमेशा auto में राएगा, pente selector switch हमारा auto position में रखने से क्या होता है, देखिये, यह auto में है, तो select auto है, तो क्या करेगा, हमारा cab 1 से चलाएंगे, तो auto रहने से, यह cab 2 के उपर जो पैंटो रहेगा, ओ उठेगा, और cab 2 से चलाएंगे, तो cab 1 के उपर जो rear बाला पैंटो है, तो हमेशा rear बाला पैंटो auto position में राखने से उठेगा, यह pente selector switch, बाट कोई भी हमारा pente खाड़ाप हो जाने से, हमको जो good condition बाला pente है, उसको select करना होगा, माल लिजे pente 1 खाड़ाप हो गिया, तो pente selector switch को तू position में राखना होगा, pente 2 खाड़ाप हो गिया, तो pente selector switch को आमारा one position में राखना होगा, यह है pente selector switch, ठीक है, जिसका हमादा normal position है auto, 114, in 3-page local location of fire detection unit, FDO कहावर रहता है, SB2 में, ठीक है, SB2 में रहेगा fire detection unit, उसके बाद देखिया, 115, in 3-page local is having dash number of battery box, तो यहाँ पे 2 battery box रहेगा, यह conventional local होगा तो 4 battery box रहेगा, बाद 3-page में हमारा 2 battery box रहता है, 116, 3-page local having dash number of single-page 415-volt auxiliary motor, तो हमारा single-page वाला 415-volt auxiliary motor कितना है 3-page में, तो 3-page local में 4 ऐसा single-page वाला auxiliary motor है, कौनसा कौनसा, हमारा scavenging blower जो single-page है, जो हमारा machine room blower 1, machine room blower 2, दोनो हो गिया, और उसका हमारा scavenging blower HR हो गिया, हमारा 3-page local का single-page auxiliary, उसके बाद देखिया, 117, in 3-page local to operate reverse are ensure dash node information on screen, and MR pressure should be more than 6.4 kg2, हम लोग फेहले यह discuss किये गे थे, जो हमारा throttle, sorry, reverse are रहेगा, और reverse are को operate करने के रिए पहले, कौनसा node information आएगा, FLG 570, 570 आएगा, उसके बाद ही हम लोग reverse are को operate करेंगे, और ये भी सुनिश्चित करेंगे, जो pressure रहेगा, वो 6.4 kg2 रहना चाहिए, नहीं तो priority 2 का, sorry, priority 1 का, एक fault message आएगा, ठीक है, उसके बाद देखिया, 118, in 3-page local battery charger input mcb number is dash and located in, तो बोल रहा है battery charger, जो input mcb है, वो कहाँ पर रहता है, और उसका number क्या है, तो उसका number है, 100, ठीक है, 100, and वो hv2 में रहेगा, 100 hv2, input बाला, ठीक है, 119, in 3-page local is, sorry, in 3-page local speed is more than 10% than the local mps, only audio-visual indication will appear, तो जो 5% अगर रहेगा, ठीक है, उसका speed से maximum permissible speed, ठीक है, mps मतलब हो गया, उसका maximum permissible speed से कितना पास्टिन अधिक होने से, ओ audio-visual हमारा indication देगा, तो 5% अगर ज़्यादा होगा, तो audio-visual हमारा indication देगा, बाट ये 10% ज़्यादा हो जाएगा, तो हमारा, ब्रेक लग जाएगा, ठीक है, 120, parking brake is provided to dash wheel in G9 local, तो ये तो देखा है, कौनसा कौनसा, 2, 6, 7 and 11, 7 रहेगा, P7, तो 2, 6, 7, 11, P5 रहेगा, 1, 4, 5, 8, ठीक है, 121, ओभार कारेंट रिले इन्स्रिफेज लोको, ये है OCR 78, OCR, इसका नामी पता चलता है, ओभार, C से कारेंट, ये है रिले, 78, ठीक है, OCR 78, 122, इन्स्रिफेज लोको, SS18 बिलोंग स्टेश सब सिस्टेम, SS18, SS18 क्या है, पोर्सेशर FLG 2, 17 है, पोर्सेशर FLG 1, ठीक है, 123, इन्स्रिफेज लोको, नॉर्मल पोजिशन अब जेट टेल स्विच इस, नॉर्मल जब रहेगा, तब ये आप रहेगा, ठीक है, ये याद रखना, जो हमारा जेट टेल स्विच रहता है, उसका नॉर्मल पोजिशन आप रहता है, 124, इन्स्रिफेज लोको, टु क्लोज दर डीजे, एन्सी और डास नॉर्मेशन अन स्क्रीन, तो डीजे क्लोज, बील डीजे, क्लोज करने के पहले, क्या आता है, FLG 550, और पैंटो के लिए 504, तो 504 आएगा, तब पैंटो, और 550 आएगा, तब डीजे, और 570 आएगा, When Z-Dale is switched on, Tractive airport, T is limited to 10-kilone-ton in WH9, तो 300-kilone-ton, यह क्या होता है, लिमिट हो जाता है, तो एजे, ट्राक्टी आपो लिमिटिंग स्विच है, तो A हमाड़ा on करने से क्या होता है, यह 300-kilone-ton से ज्यादा नहीं बढ़ाएगा, एक लिमिट तक अशेट हो जाएगा, तो इसका अ 126 से हमारा conventional स्टार्ट हो रहा है तो इसका वीडियो हमारा पार्ट 4 से स्टार्ट होगा ठीक है तो पार्ट 3 में यहां तकी 1, 2, 5 तक हो गया हमारा पार्ट 3 तो यह जो पार्ट 1, पार्ट 2, एन पार्ट 3 हमारा हो गया 3 फेज बाला यह 3 फेज अब्जेक्टिव श्रिप था तो यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना चनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में ठीक है पार्ट 4 में देखना conventional स्टार्ट होगा ठीक है चलिए अब